Uttarakhand के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने राजभवन पहुंचकर राज्यपाल को सौंपा इस्तीफा। हालांकि राज्यपाल ने पुष्कर सिंह धामी को कार्यवाहक मुख्यमंत्री के रूप में अग्रिम सरकार के गठन तक बने रहने के दिए निर्देश। Uttarakhand में फिर एक बार देखी मोदी लहर, बीजेपी को मिला एक बार फिर प्रचंड बहुमत। इस चुनाव में गंगोत्री सीट का मिथक रहा बरकरार। कर्णप्रयाग विधानसभा से जीत हासिल करने के बाद पहली बार कर्णप्रयाग पहुंचे नवनिर्वाचित विधायक अनिल नौटियाल। पार्टी कार्यकर्ताओं ने फूल मालाओं के साथ किया स्वागत। काशीपुर से विधायक बने त्रिलोक सिंह चीमा ने अपने कॉर्पोरेट ऑफिस में की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, जनता ने उन पर विश्वास जताकर उन्हें भारी मतों से जिताया। नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं अपना Uttarakhand, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बीजेपी की प्रचंड बहुमत वाली अब बन रही सरकार के साथ। तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने राज्यपाल को इस्तीफा सौंप दिया है। बता दें कि Uttarakhand विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने बड़ी जीत हासिल की है, लेकिन मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी खटीमा विधानसभा से चुनाव हार गए, जिसके बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने राजभवन पहुंचकर इस्तीफा दिया है। इस दौरान 4 कैबिनेट मंत्री भी उनके साथ मौजूद रहे। वहीं अब ऐसे में सवाल उठता है कि राज्य में अब बीजेपी का सीएम चेहरा कौन होगा। वहीं जानकारी के मुताबिक Uttarakhand में सीएम की रेस में धन सिंह रावत, सतपाल महाराज और त्रिवेंद्र सिंह रावत भी हैं। वहीं मसूरी से विधायक गणेश जोशी भी दावेदारी में आगे बढ़ रहे हैं।
मैं पार्टी का सामान्य कार्यकर्ता हूं। मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूं कि मेरे जैसे सामान्य कार्यकर्ता को, जिसका कहीं पर कोई नाम नहीं था, उसको पार्टी ने मुख्य सेवक का काम दिया और जो काम मुझे दिया था, मुझे खुशी है इस बात की कि हमारे प्रधानमंत्री जी के आशीर्वाद से, हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व के आशीर्वाद से, Uttarakhand की देवतुल्य जनता के आशीर्वाद से वो काम पूरा हुआ है। इसलिए मैं सभी को अपनी तरफ से धन्यवाद भी करता हूँ।
Uttarakhand विधानसभा चुनाव 2022 के लिए मतगणना पूरी होते ही जनपद पौड़ी की 6 विधानसभा सीटें बीजेपी के पक्ष में रहीं। विजेता प्रत्याशियों ने बताया कि यह संगठन की जीत है, संगठन के हर तबके ने पूरी मेहनत की है। इसके साथ ही बताया कि बीजेपी सरकार ने अपने कार्यकाल में सभी लोगों का विकास किया, जिसका परिणाम है कि जनता ने उनका साथ देते हुए उन्हें फिर से विजयी बनाया है और सरकार बनते ही पूरे प्रदेश में विकास करने का काम किया जाएगा।
रुझान है और मैं समझता हूं कि सभी कार्यकर्ताओं को मैं धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूँगा। Uttarakhand की जनता को, चौबट्टाखाल की जनता को धन्यवाद दूंगा, जिन्होंने अपना समर्थन और मतदान के अंदर हमारा पॉजिटिव किया है, अपना मतदान दिया है। और निश्चित रूप में इस समय भाजपा सरकार बनाने जा रही है। जो रुझान आ रहा है उसमें लगता है कि भाजपा को पूरा बहुमत मिलेगा।
देखिए, इतने सालों से कोई भी जिसकी तपस्या में बैठा हो और उसको अगर तपस्या सफल हो जाए तो अच्छा ही लगता है। वो अनुभूति होती है जैसे आज मुझे हो रही है, क्योंकि जो मेरी यहाँ क्षेत्र की जनता है मैं उनसे बहुत ज़्यादा स्नेह करती हूँ और मैं ये चाहती थी कि उनके लिए कुछ कर पाऊँ, मगर मुझे इस तरह से मुझे सफलता नहीं मिल पा रही थी, क्योंकि निर्दलीय आपको पता ही है कि जल्दी से जीत नहीं पाते। मगर जिस तरह से मुझे हमारी भारतीय जनता पार्टी ने मुझे इतना बड़ा विश्वास जताया और मुझे टिकट दिया और मैं उनके उस आशा के अनुरूप भी उतरी हूँ और आज हासिल कर और उनको ये तोहफा भी दूंगी मैं।
Uttarakhand में एक बार फिर से मोदी लहर देखने को मिली, जहां बीजेपी को प्रचंड बहुमत मिली है, तो वहीं बीजेपी Uttarakhand में फिर सरकार बनाने जा रही है। बीजेपी ने मिथक को तोड़ते हुए प्रदेश में शानदार वापसी की है, लेकिन इस चुनाव में गंगोत्री सीट का मिथक बरकरार रहा है, जहां गंगोत्री विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी के सुरेश सिंह चौहान ने बड़ी जीत हासिल की है। गंगोत्री विधानसभा सीट प्रदेश की राजनीति में अहम भूमिका निभाती है। कहा जाता है कि गंगोत्री सीट से जो प्रत्याशी चुनाव जीतता है उसी की सरकार बनती है। इस बार भी यह मिथक सुरेश चौहान की जीत के साथ बरकरार रहा। दरअसल बीजेपी प्रत्याशी सुरेश सिंह चौहान ने बाजी मारी और 17,527 वोटों से अजय कोठियाल को हरा दिया है। ऋषिकेश में चंद्रभागा पुल से आईएसबीटी जाने वाली सड़क के किनारे स्थित 3 दुकानों में चोरी का मामला सामने आया है। जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर पीड़ितों से जानकारी हासिल कर ली। फिलहाल पीड़ितों की ओर से अभी तहरीर नहीं दी गई। तहरीर मिलने पर पुलिस मुकदमा पंजीकृत करेगी। हालांकि पुलिस ने चोरों की तलाश के लिए प्रयास शुरू कर दिए हैं। कोतवाली पुलिस के मुताबिक आईएसबीटी रोड स्थित अग्रवाल ट्रेडर्स की दुकान की छत पर सीढ़ियों का दरवाजा तोड़कर चोर अंदर घुसे, जहां दुकान के गल्ले में रखे करीब 1 लाख की नकदी चोरी हुई है। जबकि इसके ठीक बगल में अग्रवाल सेल्स कॉरपोरेशन और भुटियानी ट्रेडर्स की दुकान में चोरों ने चोरी की। पुलिस आसपास के प्रतिष्ठानों में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगालना शुरू कर चुकी है।
चोरी भैया हमारी तीन दुकान, हमारी रोड पे तीन दुकानों में चोरी हुई है। Agarwal trading company, Agarwal sales corporation और भूटानी ट्रेडर्स। और उसी भूटानी ट्रेडर्स के बगल में एक अभी ट्रेडर्स की दुकान भी है जिसमें चोरी करने की कोशिश करी लेकिन वो ताला तोड़ नहीं पाए।
बाकी नुकसान तो हमने उन्हें बता दिया है, पुलिस में बयान में दर्ज कर दिया है।
लगभग कितना नुकसान हो गया?
और बाकी 3 दुकानों में 3:45 बजे के आसपास की चोरी है। रिकॉर्डिंग दोनों दुकानों की दे दी गई है, जिनमें साफ तौर पे चोर तो ताले तोड़ते हुए नजर आए।
रात्रि के समय में चोरी की सूचना अभी प्राप्त हुई है। आज साप्ताहिक बंदी होने के कारण दुकानदार द्वारा शाम के समय देखा गया तो 3 दुकानों से चोरी हुई है। इसकी अभी जांच की जा रही है।
सर कितनी की चोरी बताई जा रही है लगभग?
ये एक दुकान से करीब 1 लाख रुपए, बाकी से 2-4-4 हज़ार रुपये
कुछ सीसीटीवी फुटेज किया है।
अभी चल रहे हैं, उसमें भी जांच कर रहे हैं, जांच का विषय है।
रायवाला थाना अंतर्गत नेशनल हाईवे संख्या 58 और 72 पर फ्लाईओवर का क्रॉस ब्रेसिंग चुराने का मामला सामने आया है। क्रॉस ब्रेसिंग चुराने के मामले में पुलिस ने 5 महिलाओं सहित 6 आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से चोरी किए गए क्रॉस ब्रेसिंग भी बरामद किए गए। तो वहीं पुलिस ने आरोपियों को न्यायालय में पेश किया, जहां कोर्ट ने सभी को जेल भेज दिया है। रायवाला थाना अध्यक्ष भुवन चंद्र पुजारी ने बताया कि राज्य सेतु निगम लिमिटेड हरिद्वार के सहायक अभियंता के द्वारा रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी, जिसके बाद मामले में तत्काल कार्रवाई करते हुए पुलिस ने आरोपियों को चोरी हुए सामान सहित गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है और उनको जेल भेज दिया है। तो फिलहाल यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं जाइएगा नहीं। News World India पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
At GLA University, we make the way. We inspire. We are a family bound by a common bond. We lead. We innovate. The record breakers. The cheer makers. The dreamers. GLA University. Whether the goal is to get a job or to create a job.
अगर आप हैं किडनी जैसी गंभीर बीमारी से परेशान तो मत होइए हैरान। नोएडा में स्थित है पश्चिम uttar pradesh का एकमात्र ऐसा डायलिसिस रिसर्च सेंटर जो आपको करता है आधुनिक तकनीकी से भरपूर चिकित्सा सेवा प्रदान। जी हाँ, Reena care dialysis research centre ही तो है जो अस्पताल के अलावा घर पर भी डायलिसिस की बेहतरीन सुविधा बहुत कम खर्च पर उपलब्ध कराता है। ये सब होता है विश्वसनीय चिकित्सा विशेषज्ञ डॉक्टर अनिल प्रसाद भट्ट की निगरानी में। डॉक्टर अनिल प्रसाद भट्ट विश्व प्रसिद्ध ऐसे डॉक्टर हैं जो बड़े बड़े चिकित्सा संस्थानों में न जाने कितने लोगों को नई जिंदगी दे चुके हैं। तो घबराए नहीं, किडनी जैसी गंभीर बीमारियों का डट कर सामना करें और Reena care dialysis research centre में अपना किडनी का इलाज कराएं।
वेदांता एक ऐसा शैक्षिक संस्थान जहां होता है बेहतर शिक्षा का सही समाधान। सिविल सर्विसेज एग्जाम हो या फिर डिफेंस सर्विस एग्जाम, यहाँ सिविल शिक्षा की बारीकियों से रूबरू कराती अर्चना यादव कपूर।
इस इंस्टीट्यूट को देहरादून में पॉपुलरली वेदांता IAS academy के नाम से जाना जाता है। इंस्टीट्यूट की स्थापना हमने 2006 में करी। उसके बाद निरंतर यहाँ से कई छात्रों ने अपनी तैयारी करी और सफलता प्राप्त करी। जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं या फिर जो Uttarakhand की महिलाएं हैं, उनके लिए हमने कुछ सीट्स रिजर्व करी हैं ताकि किसी भी वजह से कोई भी बच्चा, कोई भी छात्र IAS जैसी एग्जाम की तैयारी या PCS जैसे एग्जाम की तैयारी से वंचित ना रह जाए।
हमारे संस्थान से शिक्षा पाकर कई बच्चे यूपी और Uttarakhand सरकार के अलग-अलग विभागों में उच्च स्तर पर अपनी सेवाएं दे रहे हैं।
My name is Himani Pathak and I qualified PCS, UK PCS 2012, and I'm currently serving as Assistant Commissioner for Cane and Sugar Department. And I just want to express my gratitude and wishes to Amit sir and Archana ma'am for their venture Vedanta. And I just want to
Good afternoon, everyone. My name is Shivani Tripathi. I'm posted as Assistant Commissioner State Tax with Government of Uttarakhand. When I started preparing for civil services, I joined Vedanta under the guidance of Amit Kapoor sir.
तो फिर देर किस बात की, आज ही लीजिए एडमिशन और कीजिए अपना IAS PCS का सपना साकार। Vedanta, an exclusive IAS institute of Dehradun, Uttarakhand, 11A Nimbuwala, opposite RIMC main gate, Garhi Cantt, Dehradun. Mobile number 9319700579।
तो ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। कर्णप्रयाग विधानसभा से जीत हासिल करने के बाद पहली बार कर्णप्रयाग पहुंचे नवनिर्वाचित विधायक अनिल नौटियाल का पार्टी के कार्यकर्ताओं ने फूल मालाओं के साथ स्वागत किया। तो वहीं जीत की खुशी में बीजेपी के लोगों ने कर्णप्रयाग और गौचर में विजय जुलूस भी निकाला। इस मौके पर अनिल नौटियाल ने कहा कि हम जनता के आशीर्वाद से कर्णप्रयाग सीट हासिल कर पाए, इसके लिए मैं कर्णप्रयाग की जनता का धन्यवाद करता हूं। कर्णप्रयाग विधानसभा का विकास करना मेरी प्राथमिकता रहेगी।
सबसे पहले मैं क्षेत्र की समस्त जनता का आभार व्यक्त करता हूं। अपने देवतुल्य कार्यकर्ता जिन्होंने रात दिन मेहनत करके भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के नाते मुझे इस विधानसभा में विजय श्री दिलाई है, मैं इन सब लोगों का धन्यवाद करता हूं। और जो अपेक्षा, जिस विश्वास के साथ जनता ने अपना आशीर्वाद दिया है, उन अपेक्षाओं पर पूरा उतरने का प्रयास करूंगा, इतना मैं जनता को भरोसा दिलाता हूं। और सभी मीडिया कर्मियों का भी मैं आभार व्यक्त करता हूं कि आपका सहयोग निरंतर हमको मिलता रहा है और निश्चित रूप से इस प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है सबके सहयोग से, और विकास को और तीव्र गति से हम आगे बढ़ाएं।
काशीपुर से विधायक बने त्रिलोक सिंह चीमा ने आज अपने कॉर्पोरेट ऑफिस में वो प्रेस से रूबरू हुए, जहां उन्होंने कहा कि जिस तरीके से जनता ने उन पर विश्वास जताकर उन्हें भारी मतों से जिताया है, वो जनता के हमेशा आभारी रहेंगे। साथ ही उन्होंने केंद्रीय नेतृत्व का भी आभार व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि हमारे पिताजी के रुके हुए कार्य हम पूरे करेंगे। वैसे तो उन्हें राजनीति के गुर अपने पिता के आदर्शों पर चलकर मिले हैं, आगे भी वह अपने पिता श्री से राजनीति के गुण सीखते रहेंगे। इस मौके पर उनके पिता पूर्व विधायक हरभजन सिंह चीमा ने कहा कि 20 साल मैंने काशीपुर के लोगों की सेवा की है, अब मेरा पुत्र इस सेवा को आगे बढ़ाएगा।
इसमें जहाँ तक इंडस्ट्री का सवाल है, जब हमारे प्रधानमंत्री वाजपेयी जी होते थे तो उन्होंने एक हिमालयन स्टेट्स के लिए एक बेनिफिट दिया था जिसको टैक्स हॉलिडे बोलते थे। उसमें 10 साल का एक्साइज एग्जम्पशन था और बहुत सारे बेनिफिट्स इसलिए दिए गए थे क्योंकि हम हिल स्टेट्स में ना हमारे पास रॉ मटेरियल है और ना हमारे पास मार्केट है। उस 10 साल का जो बेनिफिट है वो अब पूरा हो चुका है। पीछे कोशिश की जाएगी, मैं हर लेवल पे ये बात करता हूँ, इस तरह का कोई बेनिफिट सेंट्रल गवर्नमेंट से मिले ताकि हमारा Uttarakhand का जो इंडस्ट्री है वो फिर दोबारा से और रिवाइव करे और जिससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। इस बात को मैं हर जगह अलग अलग प्लेटफॉर्म पे रखता हूँ।
बात करें तो एज ए विधायक आपकी मुख्यमंत्री के रूप में पसंद कौन रहेंगे?
सेंट्रल गवर्नमेंट जो सेंट्रल लीडरशिप है वो जिसको डिसाइड करेगी, बट जो मेरी चॉइस है वो धामी जी हैं।
जिले की बात सर लगातार आती रही है, काशीपुर जिले को लेकर के विधायक जी भी पहले प्रयास करते रहे, आपके द्वारा किस तरह का प्रयास किए जाएंगे काशीपुर जिले में?
जी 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 जी। जो मुझे पता चला है कि अभी तक सिचुएशन यहाँ खड़ी है कि अभी डिसाइड नहीं हुआ है कि कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट बनने हैं, लेकिन अश्योरेंस ये दी गई है कि जब भी बनेगा तो उसमें काशीपुर का नाम पहले होगा। मैं इस चीज़ को जो है आगे फॉलो करूँगा।
मैंने 2002 से लेके लगातार 20 साल तक काशीपुर विधानसभा क्षेत्र में जनता की सेवा की है और सेवा कहने के लिए सेवा नहीं की, करने के लिए सेवा की और सेवा सही मानों में सेवा ही की। मैं आभारी हूँ भारतीय जनता पार्टी की उच्च लीडरशिप का, जिन्होंने काशीपुर में चुनाव लड़ने के लिए मेरे सपुत्र त्रिलोक सिंह चीमा को टिकट दिया। आभारी हूँ काशीपुर की जनता का, आभारी हूँ मैं पत्रकारिता का, आभारी हूँ मैं आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, जिन्होंने साथ देके, सहयोग देके दिल से, इस जनता ने दिल से वोट दिया और वोट इतना दिया है कि विरोधियों के एक मुंह पे तमंचा बराबर है विरोधियों के, जिन्होंने बीजेपी में होते हुए पार्टी में होते हुए पार्टी का विरोध किया है, उनको ये सोचना चाहिए कि उन्होंने एक बहुत अधर्म किया है।
वहीं मंगलौर में कांग्रेस व बसपा समर्थकों के बीच जमकर हंगामा और पथराव हुआ। बता दें कि विजय जुलूस पर डीजे बजाने को लेकर दोनों पार्टियों के समर्थकों में विवाद हो गया, जहां घरों पर पत्थर बरसाए गए। तो वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने लाठीचार्ज कर भीड़ पर काबू पाया। तो वहीं पुलिस ने दो लोगों को हिरासत में ले लिया है। तस्वीरें मंगलौर की आपको दिखा रहे हैं, जहां कांग्रेस और बसपा के समर्थकों के बीच झड़प हो गई, जिसके बाद पुलिस ने लाठी फटकार कर वहां पर भीड़ को तितर बितर किया और मामले को शांत कराया है। सितारगंज के उकरौली और साधुनगर के रेता बजरी खनन क्षेत्र में पट्टा धारकों को काफी घाटे का सामना करना पड़ रहा है। इसका कारण स्टोन क्रशर स्वामियों का रेट कम करना व वाहनों में आरबीएम ढुलान की सीमा कम करना है। दरअसल उकरौली व साधुनगर के खनन क्षेत्र में रेता बजरी के खनन के लिए पट्टा धारकों ने भारी रकम लेकर पट्टे लिए हैं। उन्होंने पट्टे पर काम शुरू किया तो स्टोन क्रशर स्वामियों ने आरबीएम के रेट कम कर दिए। इधर ट्रैक्टर ट्रॉली में आरबीएम ढुलान की सीमा 60 कुंतल कर दी गई है, जिससे ट्रैक्टर ट्रॉली से आरबीएम के ढुलान पर मुनाफे की जगह घाटा होने लगा। तो वहीं अब वाहन स्वामियों ने स्टोन क्रशर के रेट बढ़ाने की मांग की है।
मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप आए और इधर के हालात का आपने जायजा किया। ये ट्रांसपोर्ट कम आने का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि यहाँ पे वाहन जो ट्रांसपोर्टर है उनका ये कहना है कि उनको कुछ भी फ़ायदा नहीं निकल के आ पा रहा है और इस वजह से वो यहाँ पे आ नहीं रहे हैं। और हम तो इसीलिए परेशान हैं। अब ट्रांसपोर्ट कम होने की वजह से अब हमारी पूरी रॉयल्टी जमा हो चुकी है, तो हम तो टेंशन में हैं ही कि रॉयल्टी ही पूरी कर लें, वही बहुत बड़ा हमारे लिए समझ सकते हैं। बाकी आप रेट काफ़ी दिनों दिन डाउन ही हो रहे हैं, अब उनको वहाँ रेट नहीं मिल पा रहा है, यहाँ हम कितना कम करें, हमें तो रॉयल्टी पूरा करना मुश्किल पड़ रहा है इस टाइम।
बाकी थ्रेसरों में डाउन हो चुका है।
तो बस यही वजह है ट्रांसपोर्ट ना आने की।
बजरी खनन क्षेत्र में पट्टा धारकों को काफी घाटे का सामना करना पड़ रहा है और ये तस्वीरें देखिए आपकी स्क्रीन पर, ये सब कुछ बयां कर रही हैं। इसका कारण स्टोन क्रशर स्वामियों का रेट कम करना और वाहनों में आरबीएम ढुलान की सीमा कम करना है। तो ये जो कारण है उसके पीछे, ये वो कारण हम आपको बता रहे हैं कि कारण दरअसल ये है कि स्टोन क्रशर स्वामी जो हैं उन्होंने रेट कम कर दिया और वाहनों में आरबीएम ढुलान की सीमा उसको भी कम कर दिया है। तो ऐसे में ये जो कारण है वो भी आपको बताते चल रहे हैं। उकरौली व साधु नगर के खनन क्षेत्र में रेता बजरी के खनन के लिए पट्टाधारकों ने भारी रकम लेकर पट्टे लिए हैं। तो वहीं धर्मपुर विधानसभा से बीजेपी के प्रत्याशी विनोद चमोली ने जीत दर्ज की है, जिसके बाद उनसे बातचीत की हमारे स्टेट हेड सुभाष गौड़ ने। क्या कुछ कहा विनोद चमोली ने, इस रिपोर्ट में देखिए।
हमारे साथ धर्मपुर से विधायक विनोद चमोली जी हैं। सर, जीत एक बार फिर हुई है और ये कहा जा रहा था कि कांग्रेस की सीट है, लेकिन फिर आपने एक बार जीत दर्ज की है भारी बहुमत के साथ, किस तरीके का उत्साह है?
देखिए, जनता का प्यार है। पूरे Uttarakhand के परिणाम आपने देखे हैं कि पूरे Uttarakhand में एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी आई है और पूर्ण बहुमत के साथ आई है। धर्मपुर विधानसभा में कमोबेश जो पिछले परिणाम थे वही परिणाम दोहराए गए हैं। तो मैं इसके लिए वहाँ की जनता का भी आभार व्यक्त कर रहा हूँ, पूरे Uttarakhand की जनता का भी आभार व्यक्त करता हूँ जिन्होंने कि भारतीय जनता पार्टी में अपना विश्वास जताया है।
सर, एक सवाल और है कि आपकी पूरी कैबिनेट जीत गई लेकिन मुखिया और एक मंत्री रह गए, क्या लगता है कि कहीं कमी रह गई?
और निश्चित तौर पर माननीय मुख्यमंत्री जी पूरे प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लिए काम कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं हो सकता है उस विधानसभा क्षेत्र की थोड़ा अनदेखी हो गई हो, क्योंकि अभी रहता है जब पूरे प्रदेश में सरकार लाने की बात हो तो कभी कभी अपनी चीज़ें थोड़ा सा पीछे रह जाती हैं, उसके कारण परिणाम आए होंगे, लेकिन आज वो लोग पछता रहे होंगे, मेरा ऐसा मानना है।
सर, एक सवाल और है कि मंत्रिमंडल में आपकी जगह के लिए लगातार लोग बात कर रहे हैं, आपको मौका मिलेगा तो किस तरीके से काम करेंगे?
देखिए, मुझे जो जो मौके आज तक पार्टी ने दिए, मैंने सब में काम किया।
तो ये थे हमारे साथ विनोद चमोली, जिन्होंने बताया कि प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनेगी, लेकिन साथ ही फिर एक बार 2017 की तरह Uttarakhand की जनता ने भाजपा पर भरोसा किया। वीडियो जर्नलिस्ट सागर बिष्ट के साथ सुभाष कौर, News World India, देहरादून।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। शुक्रिया।